जै मातादी दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे योटीप चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सितंबर माह 2021 के चौथे सप्तहा के कुम्भराशी फल के बारे में कुम्भराशी के लोगों के लिए 22 सितंबर से 28 सितंबर तक का समय कैसा रहेगा इन साथ दिनों में ग्रहों की इस्तिती कैसी होगी और उनका प्रभाव आपके जीवन पर कैसा होगा ग्रहों के योग से किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिन्चरिया में देखने को मिलेंगे जानेंगे सब कुछ विस्तार से बस आपसे चोटा सा निवेदिन है चैनल पर अगर आप पाज पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और जुड़ जाए हमारे चैनल के साथ यहां आपको समय समय पर सभी जानकारिया मिलती रहेंगे तो 22 सितंबर से 28 सितंबर तक की हम बात कर रहे हैं और ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा की इस्तित्थी इन साथ दिनों में मीन राशी से गोचर करते हुए व्रशब राशी तक जाएगी यानि तीन भाव आपके सक्रे रहेंगे मीन, मेस और व्रशब इन तीन भावों में चंद्रमा होंगे और इनी की अनुसार आपकी जो दिन चरिया है उसमें परिवर्तन देखने को मिलेंगे इसके अलावा इस सब्ताह में बुद्ध का राशी परिवर्तन होगा बुद्ध शुक्र की राशी तुला राशी में गोचर करने वाले हैं जहां उनकी यूती शुक्र से होने वाली है ऐसे में बुद्ध और शुक्र का संयोग होगा अब ये जो संयोग होगा ये कुछ अच्छे योगों का निर्मान भी करेगा तो इन योगों का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा पहले से ही एक मंगल और सूर्य है ये दोनों एक साथ बैठे हुए है श्रादपक्ष चल रहा है पूरा सप्ताह ये पितरपक्ष यानि श्रादपक्ष को ही समर्पित है तो अब विस्तार से जान लेते हैं कि ये जो सप्ताह है ये किस तरह के परिवरतन आपके दिनचर्या में लेकर आएगा इस सप्ताह की शुरुवात मंगल और सूर्य की द्रस्टी आपके द्वीते भाव पर पड़ रही है द्वीते भाव धन का भाव होता है तो आर्थिक द्रस्टी से ये सप्ताह की शुरुवात बड़ी ही शुब होने वाली है या कहें तो ये पूरा सब्ताहा काफी शुब सावित होने वाला है आपके लिए ऐसे में आप अपने प्रियासों में थोड़ी भी कमी ना आने दें क्योंकि इस समय आपके धन में व्रद्धी करने के लिए अनुकूल ग्रहों की इस्तिती है और ये आपके लिए एक बहतरीन अफसर आपको दे सकते हैं आगे बढ़ने के लिए आप अपने परिवार के प्रती अपनी जिम्मिदारियों को समझते हुए हर तरह से अपने परिवार के सदस्यों की जरुरतों को तरजीह देंगे ऐसे में उनके सुख दुख के भागिदार बनेंगे किसी बड़े पदपर आसीन मित्र से आपका फाइदा हो सकता है और छोटा सा प्रियास करने पर ही अपने कामकाज में आपको अदबुत परिनाम आसे लोंगे आपकी काबिलियत में पर लगेंगे ये जो सब्ता है ये आपके स्वाभिमान और अभिमान के बीच एक बॉन्डिंग इतनी अच्छी बना कर चलेगा कि आप अपने कामकाज में हर चीज का फाइदा उठाब सकेंगे सब्ता के मद्ध में थोड़ी जेब हलकी हो सकती है तो बे मतलब के कामकाज से आपको दूर रहना है कुछ नए विचार आपके सामने होंगे और नए विचारों से आपको सम्मान भी मिलेगा नए व्यपार में निवेश के लिए ये समय उचित नहीं है आप कोई नया निवेश इस समय ना करें करियर में कई तरह की संभावनाई जरूर बढ़ने वाली है आपके आंतरिक गुणों का विश्तार होगा अपने करमचारियों से अगर आप व्यवसाई हैं आप बिजनेस करते हैं तो आपको करमचारियों से ना उलजना है और अनावशक वारतालाब करने से भी बचना है कोई पुरानी उल्जन जरूर इस दौरान सुलज सकती है जिससे आपको काफी सुकून मिलने वाला है इस चीज को सुलजने से अधिकारियों के समर्थन से आपके टैलेंट को एक नई राह मिल सकती है इस अपताह में आपको वाहन का सुख प्राप्ति का यूग है नई गाड़ी का संकेत आपको आनन्द दे रहा है और ये इच्छा आपकी इस दौरान जरूर पूरी हो सकती है अगर आप पहले आपने कोई निवेश किया हुआ था तो वहां से आपको कुछ अच्छी खबरे सुनने को मिल सकती है और अपनी कामकाज में एक चीज़ का ध्यान रखें कि ज़्यादा चतुराई करने से बचें वरना लाब की जगह हानी भी हो सकती है तो ज़्यादा चतुराई करने की कोशिश बिल्कुल ना करें किसी बिगड़े हुए रिष्टे को सुधारने की संभावना है प्रियास करेंगे तो जल्दी ही सफल हो जाएंगे उच्छ पद पर बैठे लोगों के करीब रहने से आपको अचानक से फाइदा हो सकता है तो ऐसे लोगों से आप जुड़े हुए हैं तो निश्यत रूप से ये आपके लिए एक बड़ा प्लस पॉइंट हो सकता है करियर के लिए कई मिले जुले प्रभाव आपके लिए रहने वाले हैं कोई करीबी व्यक्ति आज सब्ता के मद्ध में थोड़ा तनाव दे सकता है तो इन चीजों को आपको थोड़ा सा सयम रखकर सभी बातों पर आपको सभी बातों का निश्कर से निकालना होगा स्वास्ते का भी देहान रखना होगा स्वास्ते की जो सब्ताह की शुरुवात है उसमें आपका स्वास्ते अच्छा रहेगा लेकिन मद्ध में आपके लिए स्वास्ते समधी परिशानिया हो सकती है लेकिन जो सब्ताह का अंतिम समय होगा ये आपके लिए आपकी कौशल से लाब दिलाने वाला होगा कारोबारियों के लिए शुब समाचार लेकर आएगा किसी की सकारात्मक टिपनी आनंद का स्रजन करेगी और भावनात्मक लगाओ भी कुछ लोगों से आपका रहेगा कारे में निपुनता रहेगी दीरज रखने से आपके हित में कार压 होंगे कुछ नया करने की इच्छा मन में जागरत हो सकती है बुद्ध का राशी परिवरतन होगा, शुक्र के साथ बाठेंगे शुक्र के साथ बुद्यूती करेंगे बुद्ध जो है व्यापार के सिक्षा के प्रेम के कारगर हैं और शुक्र ये भी प्रेम के कारगर हैं सौंदेरिया के हैं तो ये आपकी इच्छा शक्ति को बड़ा प्रबल करेगा प्रेम समंद्र के लिए मध्य सप्ताह से बहुत अच्छी इस्थितियां आपके लिए होने वाली है और सिक्षा के प्रती आपकी चिंता और चिंतन दोनों होने वाले हैं करियर में अद्बुत परिणाम देने के साथ अनोखे तनाव भी हो सकते हैं कुछ ऐसे तनाव जो आप इन तनावों को इस तरह के तनाव हो सकते हैं कि सामने वाला व्यक्ति आपको कुछ परिशानी में डाल सकता है तो आप थोड़ा सा यहां सतर के जरूर रहें जो लोग कला के छेतर से जुड़े हैं किसी वी तरह के कलात मकरशनात मक फिल्ड से जुड़े हुए उनकी कोई चाहत पूरी हो सकती है और अपनी चाहत को पुरा होते हुए देखकर आपको बेहद खुशी होगी आपके परिवार की जिम्मेदारी उठाने के लिए ये जो सब्ता है ये बेहद अच्छा रहेगा आप अपनी कुछ बातें उनके सामने खुल कर रखना चाहते थे तो ये समय आपके लिए अच्छा है आपके काम को लेकर आपके अंदर उत्साह देखा जा सकता है उर्जा सामने से देखे जा सकती है और इसका सीधा असर जो होगा वापकी करियर पर होगा नई उर्जा नई उत्साह के साथ आप अपने काम पर लोटेंगे कुछ अच्छी चीजें कर सकते हैं कोई अच्छी बुक पढ़ सकते हैं पसंदिदा म्यूजिक सुन सकते हैं सबताहक केतु जो है वापकी उच्छराशी में विराजमान होकर दसम भाव में बैठने से छात्रों को मिलने वाली हर सफलता उनके अंदर आत्म विश्वास को अधिक बढ़ाने का कारे करेंगे ये सबताहमें केतु का सबसे अधिक जो प्रभा होगा वो होगा विध्यार्त के उपर जो सभी छात्रों के लिए बड़ा अच्छा रहेगा किसी तरह के निर्णा लेने में वो भी आपके काम आएंगे और काफे अच्छा रहेगा अब ये जो सबताह है ये शराद पक्ष का सबताह है अपने पित्रों को याद करने का अपने पित्रों के निमी तरपन करने का वो कारियों जरूर करें और हर्मान जी की उबासना करें हो सके तो एक सुंदर कांड आप घर में बैठ कर कर सकते हैं यह आपके लिए उपलबधियों में चार चांद लगाने वाला सावित हो सकता है तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले हमारी इस वीडियो को जड़ जड़ लाइक करें शेयर करें